बिते तिनों राज सरकार ने कोट फीस में बढ़ोतरी की थी इस मामले पर वकिलों ने विरोज जताय था अब अधिवक्ता अंदुलन की राह पर है स्टेट बार काउंसिल ने प्रेसवारता करसुमवार को नियाईक कारिक ठप रखने की बात कही है राज सरकार ने फरवरी के गजट में कोट फीस बढ़ोतरी को लेकर जानकारी दी थी गजट प्रकाशित करते हुए राज सरकार ने कई स्टम्प में दो से तीन सो प्रतिशत की बढ़ोतरी की है ऐसे में आज स्टेट बार काउंसिल के अध्रक्ष राजे इंद्र कृष्णा एवं डिस्टिक बार एस्सोसेशन के बहासचिव संजय वद्रोही ने सयुक्त प्रसवारता करते हुए कहा है कि राज के सभी अधिवक्ता सोंवार को नियाई कार ठप रखेगे हम लोगों ने ये निर्दे लिया कि मंडे को पूरे राज में हम लोग इस कोटफी एक्ट जो नया आया है इसका विरोध करेंगे हम लोग अपने आपको नयाई की कार्च से वंचीत रखेंगे अलाकि गौर करने वाली बात यह है कि कोटफी इस बढ़ोतरी से आम लोगों के ही जेब पर असर पड़ेगा मुकद में दो प्रकार के होते हैं दिवानी और पौजदारी दोनों में लगबग 200 से 300 प्रतिशत की बाहतरी हुई है वो बढ़ा के सरकार ने अब कर दिया तीन लग हो गया अलाकि बीते दिनों में स्टेट पार कॉंसील एवं राची डिस्टिक पार असोसेशन ने राथ सरकार को पत्र लिकर इसे वापस लेने वो कहा था जब सरकार कोई संतोज जनक जवाब नहीं थी तो अधिबक्ताओं का रोश लाजमी है देखना ये होगा कि सुबार को विरोध कितना बड़ा होता है कैमरामेन मंटू के साथ राची से नीज़रान भारत के लिए आयुश्की रिपोर प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस लावन भारत सच है तो दिखेगा